आज मैं आपके सामने जीवते पत्थरों के बारे में बात करूँगा। आप चौंकिए नहीं, मैं सही बोल रहा हूँ। जी हाँ, पत्थर जो जीवित हैं। अब आप सोचेंगे, भाई साहब ये क्या बोल रहे हैं आप, पत्थर कभी जीवित हो सकते हैं? बिल्कुल सही कहा आपने, पत्थर कभी जीवित नहीं हो सकते हैं। लेकिन मैं बताऊँगा कुछ इसके बारे में। इससे पहले कि मैं कुछ बोलूं, मैं ये बताना माँगता हूँ कि पत्थर तो आपने सब जगह पाए होंगे। कई प्रकार के कलरफुल पत्थर, रंग वाले, ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी, अलग-अलग साइज के बड़े-बड़े पत्थर, रॉक जिसे हम कहते हैं, चट्टान कहते हैं, या फिर छोटे-छोटे पत्थर आपने नदी के किनारे देखा होगा। आ, और कभी-कभी आपने पत्थरों से खेला भी होगा, पत्थरों के गेम्स भी होते हैं। सो पत्थर एक जीव रहित वस्तु है और बहुत सालों के बाद मिट्टी जब एक जगह इकट्ठी रहती है, कई हजार साल के बाद वो पत्थर का रूप धारण कर लेती है। और पत्थर जो है एक बहुमूल्य चीज़ भी हो सकती है और फेंकने लायक भी चीज़ हो सकती है। पुराने समय में हम देखते हैं कि जितने भी घर बनाए गए, और आज भी हम देख रहे हैं कि अगर आप पुराने घरों को जाएँ देखने के लिए, पुराने शहरों में, जैसे हैदराबाद, जयपुर, ग्वालियर, इन जगहों में जाए तो आप देखेंगे ज़्यादातर घर वहाँ पत्थरों के बनाए हुए हैं। किले जो बने हुए हैं पत्थरों के बने हुए हैं, क्योंकि पत्थर जो होते हैं मजबूत होते हैं और उस पर कोई इतनी जल्दी से चढ़ाई नहीं कर सकता है। सो पत्थर भी कई प्रकार के होते हैं, कुछ कच्चे पत्थर होते हैं, कुछ पक्के पत्थर होते हैं। आ, हम बचपन में थे तो हम क्या करते थे कि एक पत्थर जो दूसरे पत्थर में मारते थे तो उसमें से चिनगारियां निकालती थी, तो हमारे लिए बड़ा खेल सा हो गया था। क्या वो तो हो गई बचपन की बात। लेकिन कई प्रकार के पत्थर जैसे मैंने आपको बताया, कुछ बहुमूल्य पत्थर हैं जिसे हम रत्न के रूप में भी कहते हैं, जिसे प्रेशियस स्टोन्स कहा जाता है, बहुमूल्य पत्थर। और कुछ इस प्रकार के पत्थर पाए जाते थे जो पुराने नियम में जब कोई ऐसी घटना घटती थी, विशेष करके बाइबल के ज़माने में, तो वहाँ पर वे एक बड़ा पत्थर गाड़ देते थे और उसमें शायद कुछ लिख भी देते थे। इस बात को दर्शाते थे कि भाई इस जगह पर कोई विशेष घटना घटी है। तो लोग अगर जानना मांगते हैं कि भाई यहाँ क्या घटना घटी है, तो वो पत्थर में जो बातें लिखी हैं उसको वो पढ़ते थे।
अच्छा, आ, पत्थरों से और भी कई चीज़ें हम देखते हैं। पत्थरों में आ, आ, लोग आ, कई प्रकार के आ, लिखते हैं चीज़ों को। यदि आप किसी म्यूज़ियम में जाएं, पत्थरों के ऊपर लिखा जाता था चिज़ल के द्वारा, ठीक है। अच्छा, लेकिन एक पत्थर है जिसके बारे में मैं आपके सामने बात कहना मानता हूं, और वो है कोने का पत्थर। कोने का पत्थर? जी हाँ, कोने का पत्थर। और फिर उसके बाद मैं बताऊंगा परमेश्वर के वचन के आधार पर कि जीवित पत्थर या जीवते पत्थर कौन है। इन सबों को जानने से पहले आपके सामने मैं परमेश्वर का वचन पढ़ूंगा और वो पाया जाता है पहला पतरस उसका दूसरा अध्याय एक से नौ पद। पहला पतरस उसका दूसरा अध्याय एक से नौ पद। इसलिए सब प्रकार का बैर भाव, छल, कपट, डाह और बदनामी को दूर करके नए जन्मे हुए बच्चों के समान निर्मल आत्मिक दूध की लालसा करो, ताकि उसके द्वारा उद्धार पाने के लिए बढ़ते जाओ, क्योंकि तुमने प्रभु की भलाई का स्वाद चख लिया है। उसके पास आकर जिसे मनुष्यों ने तो निकम्मा ठहराया, परंतु परमेश्वर के निकट चुना हुआ और बहुमूल्य जीविता पत्थर है। तुम भी आप जीवते पत्थरों के समान आत्मिक घर बनते जाते हो, जिससे याजकों का पवित्र समाज बनकर ऐसे आत्मिक बलिदान चढ़ाओ जो यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर को ग्रहण योग्य हो। इस कारण पवित्र शास्त्र में भी आया, देखो मैं सिय्योन में कोने के सिरे का चुना हुआ और बहुमूल्य पत्थर धरता हूं, और जो कोई इस पर विश्वास करेगा वह किसी रीति से लज्जित नहीं होगा। अतः तुम्हारे लिए जो विश्वास करते हो वह तो बहुमूल्य है, पर जो विश्वास नहीं करते उनके लिए जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया और ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चट्टान हो गया है, क्योंकि वे तो वचन को न मानकर ठोकर खाते हैं और इसी के लिए वे ठहराए भी गए हैं। पर तुम एक चुना हुआ वंश और राजपदधारी याजकों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निज प्रजा हो, इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है उसके गुण प्रकट करो।
तो मेरे प्रियो, यहाँ पर हम देखते हैं दो चीजें। पहला, कोने का पत्थर। जो कोने का पत्थर होता है वो किसी भी घर या भवन बनाने के लिए बहुत जरूरी पत्थर होता है। उसी कोने के पत्थर के अनुसार पूरे घर का जो दिशा और दशा है उस कोने के पत्थर पर ही निर्भर रहता है। तो बाइबल बताती है कि हमारे आत्मिक घर, आत्मिक भवन, आत्मिक मंदिर का जो कोने का पत्थर है वो मालूम कौन है? वो प्रभु यीशु मसीह है, कोने का पत्थर। और जब हम उस पर विश्वास करते हैं, उस कोने के पत्थर पर या जीवित पत्थर पर या बहुमूल्य पत्थर पर, तो हम आत्मिक घर बना सकते हैं। और यही बात आगे चल करके हम देखते हैं कि बाइबल में लिखा हुआ है कि कई लोग इस कोने के पत्थर को, इस कॉर्नर स्टोन को रिजेक्टेड किया, उसको ठुकराया। मेरे ख्याल में कभी न कभी आप जरूर ठेस खाए होंगे पत्थर से अपना जो अंगूठा चपेट में आने के द्वारा। मैंने कई बार, कई बार, और बहुत जोर से चोट लगती, चलते चलते शायद हम वो छोटे पत्थर को नहीं देख पाते हैं और एकदम से ठोकर खाते हैं और उसमें बहुत चोट आ जाती है। आपने खाया होगा चोट, छोटी बात थी लेकिन दर्द होता है। तो ये ठोकर का कारण किन के लिए है? जो प्रभु यीशु मसीह का इनकार करते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह को नहीं मानते हैं, उसके वचन का तिरस्कार करते हैं, उनके लिए क्या है? नाश का कारण है ये कोने का पत्थर, ये ठेस लगने वाला पत्थर। लेकिन जो उस कोने के पत्थर को अपनाता है, अर्थात उसके वचन को ग्रहण करता है, तो वो उसके लिए बड़ा आशीष का कारण बन जाता है। और यही बात यहाँ पर परमेश्वर के वचन में बहुत आ, साफ रीति से लिखा गया है, जो मैं आपके लिए पढ़ूंगा। छठवां पद, इस कारण पवित्र शास्त्र में भी आया है, देखो मैं सिय्योन में कोने के सिरे का पत्थर, चुना हुआ बहुमूल्य पत्थर धरता हूं, और जो कोई इस पर विश्वास करेगा वो किसी रीति से लज्जित नहीं होगा। इसका मतलब परमेश्वर उसको अपनाएगा, क्योंकि उसने इस जीवते पत्थर को, इस कोने के पत्थर को, इस बहुमूल्य रत्न को, इस बहुमूल्य पत्थर को अपना लिया है, उसके वचन को ग्रहण किया है जो प्रभु यीशु मसीह ने कहा। लेकिन कुछ ऐसे लोग, कुछ क्या बहुत ऐसे लोग हैं जो इस पत्थर को ठुकरा देते हैं और ठेस लगने के कारण क्या है, वो लज्जित होंगे और वे परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं करेंगे। तो ये एक प्रकार का ठेस वाला होगा, नाशमान होगा, चोट पहुंचाने वाला होगा। जो आठ पद में लिखा है, और ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चट्टान हो गया है, क्योंकि वे तो वचन को न मानकर ठोकर खाते हैं और इसीलिए वो ठहराए भी गए हैं। तो पहली बात हम यहाँ पर देखते हैं इस बहुमूल्य पत्थर के बारे में कि हमारा प्रभु यीशु मसीह वो कोने का पत्थर है। यहाँ पर उपमा दी गई है, कोने का पत्थर एक उपमा है प्रभु यीशु मसीह के बारे में। ठीक है, तो ये बात हम यहाँ पर देखते हैं। फिर दूसरी बात हम देखते हैं कि जब हम उस कोने के पत्थर को या प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में लाते हैं तो हम भी जीवित पत्थर बन जाते हैं। जी हाँ, ये तो बात यहाँ पर लिखा हुआ मैं आपके लिए पढ़ूंगा, विशेष करके चौथा पद और पांचवा पद, कि आप और मैं, हम जो विश्वासी हैं, हम जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, उस पत्थर को, जीवते पत्थर को अपना लेते हैं या प्रभु यीशु मसीह को अपना लेते हैं, तो हम भी जीवते पत्थर बन जाते हैं। अब क्या मतलब है, अभी हम देखते हैं। मैं पढ़ूंगा चार और पांच। उसके पास आकर जिसे मनुष्यों ने तो निकम्मा ठहरा दिया, परंतु परमेश्वर के निकट चुना हुआ और बहुमूल्य जीवता पत्थर है। यहाँ पर ये प्रभु यीशु मसीह के बारे में बात हो रही है। अब पांचवा बात, तुम भी आप जीवते पत्थरों के समान। देखिए यहां पर तुम भी आप, आपका मतलब कौन है? जो विश्वासी हैं, जो आ, जिनको ये पत्र लिखी जा रही है वो विश्वासी है। और हमको भी आज पत्र लिखी गई है ये, और आप, हम और आप जो विश्वासी हैं वो जीवते पत्थरों के समान हैं, है ना। और ये आ, जो जीवते पत्थर के समान है और आत्मिक घर बनते जाते हैं, जिससे याजकों का पवित्र समाज बनकर ऐसे आत्मिक बलिदान चढ़ाओ जो यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर को ग्रहण योग्य हो। तो यहां पर हम देखते हैं प्रियो कि आप और मैं जब प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं, उसके वचन को अपना लेते हैं, तो हम भी यीशु मसीह के समान जीवते पत्थर बन जाते हैं, जेम्स बन जाते हैं, हाँ, बहुमूल्य रत्न बन जाते हैं उसकी दृष्टि में। पहले तो हम साधारण पत्थर थे, लेकिन यीशु मसीह के पास आने पर हम भी जीवते पत्थर, आत्मिक रत्न बन जाते हैं और आत्मिक घर बनते रहते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम उस कोने के पत्थर को ध्यान में रखते हुए, अर्थात प्रभु यीशु मसीह जो हमारा सिर है, हमारा हेड है, हमारा मुखिया है, हमारा बॉस है, उस पत्थर के आधार पर हमारा आत्मिक घर बनता चला जाता है। और ये आत्मिक घर, ये आत्मिक मंदिर जब हम बनाते हैं तो परमेश्वर का आत्मा हमारे जीवनों में वास करता है। दिखा हुआ है, मैं आपके लिए पढ़ूँगा पहला कुरिन्थियों उसका तीसरा अध्याय सोलह पद। पहला कुरिन्थियों उसका तीसरा अध्याय और सोलहवां पद में क्या लिखा हुआ है? क्या तुम नहीं जानते, क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्वर के मंदिर हो और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है? यदि कोई परमेश्वर के मंदिर को नाश करेगा तो परमेश्वर उसे भी नाश करेगा, क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और वो तुम हो। तुम का मतलब हम सब विश्वासी। मेरी जो आज सुन रहे हैं इस एपिसोड को, आ, मेरी आशा है कि आप भी विश्वासी हैं। यदि नहीं है तो आप आज इसी समय प्रभु को ग्रहण कर सकते हैं। सो, हम देखते हैं कि आप और मैं वो आत्मिक घर बनते जाते हैं और इसको, इसमें वास कौन कर रहा है? पवित्र आत्मा। और इस आत्मिक घर का पत्थर, मुख्य पत्थर कौन है? प्रभु यीशु मसीह, है ना। और उसकी आत्मा हम में वास करती है। और एक दो पद मैं आपके सामने पढ़ूँगा ताकि आप इस बात को समझ सके। इफिसियों उसका दूसरा अध्याय, इफिसियों उसका दूसरा अध्याय और उसका 20 से 22 पद क्या लिखा हुआ है? और प्रेरितों और भविष्यद्वक्ताओं की नींव पर जिसके कोने का मत पत्थर कौन है? मसीह यीशु आप ही है, बनाए गए हो। कोने का पत्थर कौन है? मसीह यीशु। वही बात मैंने आपको बताया था, है ना। सो प्रेरितों और भविष्यद्वक्ताओं की नींव पर जिसके कोने का पत्थर मसीह यीशु आप ही है, बनाए गए हो, जिसमें सारी रचना एक साथ मिलकर प्रभु में एक पवित्र मंदिर बनती जाती है। और ये बात यहाँ पर लिखा, जिसमें तुम भी आत्मा के द्वारा परमेश्वर का निवास स्थान होने के लिए एक साथ बनाए जाते हो। कितनी बढ़िया, कितनी अच्छी बात है। यहाँ पर त्रिएक परमेश्वर का आ, आ, हम देखते हैं उपस्थिति। कैसे? आप और मैं परमेश्वर के मंदिर हैं, परमेश्वर पिता, ठीक है। दूसरी बात हमने क्या देखा? कोने का पत्थर कौन है? मुख्य पत्थर कौन है? आप ही प्रभु यीशु मसीह बेटा।
और इस पवित्र मंदिर में कौन रहता है? पवित्र आत्मा। त्रिएक परमेश्वर का तीसरा भाग, पवित्र आत्मा। तो यहाँ पर हम देखते हैं त्रिएक परमेश्वर की उपस्थिति इस पवित्र मंदिर में। अच्छा, जब ऐसी बात है तो हमारा जीवन कैसा होना चाहिए? उल्टा सीधा तो नहीं होना चाहिए भाई, हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए उल्टा सीधा। तब तो नहीं तो ये ये घर गिर जाएगा। लिखा हुआ ना, जो परमेश्वर के मंदिर को नष्ट करेगा उसको मैं नाश कर दूँगा। हाँ, तो हमें बड़ा होशियार रहना। वापस हम चलते हैं पहला पतरस में, ठीक है? आइए हम वापस चलेंगे पहला पतरस दूसरा अध्याय और उसका आ, मैं आपके लिए पढ़ूँगा आठ नौ पद, है ना? आ, नौ पद सुनिए। तो जब हम परमेश्वर के ऐसे मंदिर हैं तो हमारा जीवन कैसे होना चाहिए? नौवां पद, और तुम एक चुना हुआ वंश, आहा, क्या बात है, और राजपदधारी, वाह, और फिर याजकों का समाज। याजक कैसे होते थे? पवित्र याजक होते थे, समाज और पवित्र लोग, और परमेश्वर की निज प्रजा हो। कितनी अच्छी बात है। हमारा अधिकारी, हमारा स्वामी, हमको ओन करने वाला, अपना बनाने वाला कौन है? अरे साहब, जीवता परमेश्वर है। इसलिए परमेश्वर की हम निज प्रजा हैं। इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है, उसके गुण प्रकट करो, प्रकट करो। कैसे प्रकट करो? इस आत्मिक मंदिर के द्वारा। इस आत्मिक मंदिर जो परमेश्वर का मंदिर है, प्रभु यीशु मसीह उस मंदिर का कोने का पत्थर है और पवित्र आत्मा इस मंदिर में रहता है। तो आपका और मेरा जीवन कैसा होना चाहिए? कैसा होना चाहिए? पवित्र होना चाहिए। जैसे अगर पवित्र परमेश्वर का मंदिर है तो पवित्र तो होना ही होना है, है ना? पांचवा पद भी यही बात कहता है, पहला पतरस उसका दूसरा अध्याय और पांचवा पद में क्या लिखा है? तुम भी आप जीवते पत्थरों के समान क्या बनो? आत्मिक घर बनते जाते हो, बनते जाते हो, बनते जाते। अब आप मुझे बताइए, घर क्या एक दिन में बनता है? हुँ? हमने जब अपना घर बनाया था तो करीब <laughs> नौ दस महीने लग गए थे। हाँ, तो और आप जानते हैं कि कोई भी बिल्डिंग बनाने में टाइम लगता है, है ना? तो जितना भी टाइम परमेश्वर हमें देता है, साठ साल, अस्सी साल, नब्बे साल, सौ साल, वो घर को बनाते जाना आत्मिक रीति से, आत्मिक रीति से, जिससे याजकों का पवित्र समाज बनकर क्या हो, ऐसे आत्मिक बलिदान चढ़ाओ जो यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर को ग्रहण योग्य हो सको। आहा हा क्या बात है, आत्मिक बलिदान चढ़ाकर। और ये आत्मिक बलिदान तो कई प्रकार के होते हैं, आज हमारे पास समय नहीं है। मैं एक पद पढ़ूँगा जो पाया जाता है रोमियो उसका बारहवां अध्याय। रोमियो उसका बारहवां अध्याय और उसका एक और दो पद, ये आत्मिक बलिदान के बारे में लिखा हुआ है। सुनिए, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूं। क्या विनती करता हूं? कि अपने शरीरों को जीवित, पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ। इस मंदिर में क्या चढ़ाना है? आत्मिक बलिदान। जीवित शरीरों को क्रूस पर चढ़ाना है, पवित्र बनना है, क्रूस उठाना है, है ना? आत्मिक बलिदान चढ़ाओ। यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। मंदिर में क्या होता है? सेवा होती है, आत्मिक सेवा होती है, आराधना होती है, बलिदान होता है, है ना? स्तुति होती है, आराधना होती है। तो वही तो हमारे जीवन में से निकलना है ना। और दूसरा पद, और इस संसार के समान न बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। कितना अच्छा परमेश्वर का वचन है, सटीक परमेश्वर का वचन है। तो मेरे प्रियो, आप समझ गए ना कि हम लोग कौन हैं? जीवित पत्थर। जी हाँ, हर विश्वासी क्या है? जीवित पत्थर है। मरा हुआ पत्थर नहीं है, निर्जीव पत्थर नहीं है। आ, ये वो पत्थर है जो प्रभु यीशु मसीह के साथ मिलकर के जो, जो बहुमूल्य पत्थर है, कोने का पत्थर है, जीवित पत्थर है। हम सब उसमें घर बनाते जाते हैं जो, और वो कोने के पत्थर के ऊपर बन करके। और इस मंदिर में कौन रहता है? पवित्र आत्मा, उसका वास चलता है। आइए हम इस प्रकार से अपने आत्मिक मंदिर पवित्र होते हुए आत्मिक मंदिर बनते चले जाएं। आमीन।